नमस्कार दोस्टों स्वागते आप सुछिका आपके अपने उड़ी चैनल अमन प्रयाज जिगे जिसमें जैसा के फ्रेंड्स आप लोग का इस जीडिका एक्जाम 20 फरवरी से स्टार्ट है तो उसके लिए फ्रेंड्स आपका आज इस चैनल के माध्यम से 1000 प्रशनों का एक स देख सकते हैं अगर आप लोग को लगता है कि एक्स्टा फेक्ट्स भी प्रशनों को साथ साथ बताया जा तो आप लोग कॉमेंट सेक्शन बता जिएगा नेक्ट वीडियो से हम लोग उसको भी करने का प्रयास करेंगे लेकिन आज की इस वीडियो में हम पच्चाश जिग जाने को मौकरिषट जरूरत है। कहां से तो मोक्ते देने का सब्सक्राइब प्रेटफों में अभी तरक आउनलाइन और दोस्ता आपका टेस्ट बूक के टेस्ट बूक पर आभी ऑफर वीचर आपका कमयाभी एक्सप्रेस सेल के नाम से तक चलना है इसमें टेस्ट बूक का यहली पास है वहां मात्र सब्सक्राइब कर देखने को मिलता है एक ही पास में साथ में जिसा की रेलवे का विकेंसी आया है तो पिछला बर जब एलपी का विकेंसी आया था उसमें से 40,000 बच्चों ने मौक्टेस से जूर कर टेस्ट बूक से आपका सेलेक्शन लिया था साथ में 82 परस्ट जो कोस्ट ने आपको डाइरेक्ट हूब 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 तेस्ट के टेस्टरी से ही देखने को मिला था तो आप लोग भी इसको पास को परस्ट करके मौक्टेस को देकर अपनी त्यारी को बैतिन कर सकते हैं डिस्क्रिप्सन में लिंक दिया गया है तो सबसे अधिक लिंगानुबात आपसे पूछा गया था चार ओप्सन दिए हैं महराष्ट आनप्रदेस केरल लुतमिलाडू तो इसका जो राइट एंसर हो दोस्ट आपका केरल हो जाएगा ल पर आपका लिंगानुबात फ्रेंट्स से करते हैं आपका एक हजार पुरूषप पर आपका महिलाओं की संख्या कितना है उसांड़ होसे और लोग लिंगानुबात पात करते हैं तो किरल का है इसको रृणी के हारान का है इसको भी आद दिखेगा हर्याना का जो लिंगानुपात है वो आपका 879 है उसी परकार भारत की लिंगानुपात की बात करते हैं तो भारत का जो लिंगानुपात है वो भारत का लिंगानुपात 943 है यानि कि 943 महिला है एक हजार पुरूस पर और हर्याना का सब से कम है 880 महिला है एक हजार पुरूस और बजट प्रबंदर अधिनियम इसका हिंदी का है तो इसको भी याद दखिएगा नेक्स को सरे कि यह सद लेपन वह पर किरिया है जिसमें लोही को जंग लगने से बचाने के लिए इस पर डैस की एक परत चराई जाती है तो इसमें दोस्तों आपका ताम एक जस्ते का परत चला दी जाती है और इससे इन धातों का छड़न यानि कि विशिस्ता जो जंग है वह आपका लगना रूख जाता है तो इससे हम लोग गैल्मेनी करन कहते हैं ठीक इसको याद दखिएगा नेक्स कोसन है कि नेमलिकित में से किसने सल्तनत काल के दो मूल सिक के चांदी का टक यानि कि सिल्वर टंका और तांबे का जितल आपका चलाया है था ठीक है तो किस सासक ने चलाया था आपसे पूछा गया है तो इसका आपका इल्तुत्मिस हो जाएगा इल्तुत्मिस की बात करते हैं तो इल्तुत्मिस आपका कुतब दिन एवब क्या क्या था उत्रा धिकार तो मुमलिक वन्स कंड़ा मुझ्ष इससे आपका रिलेटर था इसने दो सिक्का चला था चांदी एक तामिक चांदी का जाताई तामिक चल को समंधी थे खान फ्रस्तितों कि बात करें जो अब कर दोस्तों का गउल्फ से समंदी थे इसका आपका गोल्फ हो जाएगा गॉल्फ की बात करते हैं तो अलम्पिक में कब सामिल हुआ यह आपके लिए इंपोर्टेट है तो यह उलम्पिक में आपका उनाइस सो में सामिल हुआ था ठीक है उनाइस सो का जो उलम्पिक हुआ था उसमें आपका गॉल्फ है जो की पहली बार खिला गया था इसके लावा वोकर कप आपका गॉल्फ से समंदित है, इसके लावा राइडर कप, मास्टर टूनामेंट, द यो शॉपेंट भी गॉल्फ से ही समंदित आपका कॉप है, नेक्स कोशन है, कि निमलिकित में से कौन सा विटामिन हमारी तवचा और आखों को स्वस्त रखने में सहयता परदान करता है, जोमिन गर्ण आकिरकार कहते कि इसको है, तो जोमिन गर्ण उस गर्ण को कहा जाता है, जो गैस का एक विसाल का गर्ण होता है, अमुकुर्प से भारी तत्वों की परचुड़ता के साथ, हाइडरोजन हो हीलियम गेस से बना होता है, तो इसको भी याद देखेगा, आपका जो आपना जो पिर्थिवी है, जहांपर हम लोग अभी रह रह रहे हैं, वह आपका जोमिन गर्ण नहीं हो आपका क्या है, एक आपका बूद आपका नहीं है नेक्स होसान है कि नमंबर 2023 तक निमलिकित में से कौन सा राज्य भारत में कपास का अग्रेनी उत्पादक है यानि कि सबसे ज़्यदा कपास है जो कि कौन सा राज्य जो की उगाता है तो इसका राइट इंसर आपका हो जाएगा और ईसके लाबा तेलगाना आपका ठड़ पर है इसके लाब के बात करेंगे करनाटक आपका चोथा पर है और आंध्र प्रदेस आपका पच्छमा स्थान पर है इसको आप या देखिएगा नेक्स वोसन है कि भारतिय रेल्वे की वर्ष डैस तक सुध्ध सुन्ने कारवन उत्सरजे क्याने की 89 जिरो कारवन इमिटर बनने की युजना है तो भारतिय रेल्वे जो है वो दोस्तों आपका 2023 तक आपका सुध्य सुन्ने कर्वन उर्षजिन हासिल करके दुनिया का सबसे बड़ा हरित नेटवर्ग बनने की दिसाक के और बर रहा है तो इसका राइट एंसर आपका 2030 हो जाएगा किस संस्था ने किया है तो इसका राइट एंसर आपका राइट एंसर हो जाएगा नेट खोशन है कि वर्ष दोरिगार्य के जिनगर्ना के अनुसर नई दिल्ली दिल्य की सक्षर्टा दर कितनी है तो ने दिल्ली का आपका सक्षर्टा दर पुछा गया है तो ने दिल्ली का जो सक्षर्टा दर है वो फ्रेंट सा आपका 88.01% है तो इसका राइट एंसर हो क्लगत्त्ता की करते है जो कि ये किसके द्वारा किया घया था जो कि पहली बार एक महिला ने आपका कॉंघ्रेस चीजिस का आपका अदिच्टा की Twilight टीका है जो कि तो सरोजनी नाइड्वा फ commandments Во兩 चुगल इंति का जो एधीका था तो Uhr प्रण दिविशन नुई 125 का है, जो की इनोंने अधक्सता है, जो की किया है, नेक्स सोसन है कि भरतनाट्यम नर्त किस तरा से समंधी थे, तो भरतनाट्यम नर्त के बात करेंगे, तो भरतनाट्यम आपका तमिलाडू का सस्तिनेर थे, तो इसका राइट एंसर क्या होगा, और आपका इसका राई टेंसर हो जाएगा भरतनाट्यम की बात करेंगे, तो यह आपका सबसे पुराना सस्तेनेर थे, अगर आपसे आठ जो सस्तेनेर थे, उसमें से सबसे पुराना पूछेगा, तो भी आपका भरतनाट्यम ही इसका राई टेंसर होगा, ठेके, इसको भी आप य अध़खक कली है जो कि दोस्तो आपका। किराफ का है एक आपका कुचि-पुरी है कुचि-पुरी दोस्तो आप का ऐख आपका ऐख और इस आपका अशंद्लक इस ऑर चैनर्व में एक कई से सम्मानित किया गया था, तो इसका राइटेंस आपका अवनी लखेडा हो जाएगा, और उप्सन नमर चार, अवनी लखेडा हो जाएगा, यह जो अवनी लखेडा है, यह दूस्तों आपका किस समंदी थे, तो सुटिंग से समंदी थे, ठेके, इन्होंने टोक्यो 2020 क जो पैरा ओलम्पिक खुआ था, उसमें 10 मिटर एर राइफल एस्टेटिंग इमेंट वी, 60 पदक और 50 मिटर राइफल थ्रो पोजिशन इमेंट में, कांस पदक है जुकी, इन्होंने जीता है, साथ में 2022 में इन्हें आपका पदम सरी एवोर्ड भी दिया गया था, यह जो म नाम करन है, 211 में ही बदल कर, मेजर ध्यान चेंदर, खेर रतन फुषकार है, जो की कर दिया गया था, नेक्स कोशन है, कि निम्लिकित में से किस तत्व का उप्योग, इसके अधरता अगरा ही गुनों, यान की हाईशोग्रोफिक, प्रोपटिस के करन, मॉइस्टरिंग, र तो इनका एद्मकता का नाम है, आपका विंग्स ओफ फायर, ओप्शन अमर चार, विंग्स ओफ फायर इसका राइटेंसर हो जागा, यह मुल रूप से, आपका 1929 में यह आपका प्रकास्त हो आता, यह आपका एपिज अबदुल कलाम जी के दौरा, एक आपके इनके सयोग इस बात को आप याद दखिएगा, नेक्स ओसर है कि निमलिकित में से कौन सा भरत के मेघाले का एक परसीद फसल का टाई उस सब है, तो फसल का टाई उस सब पुछा गया है, वो भी आपका मेघाले का पुछा गया है, तो मेघाले का पुछा गया है, तो इसका जो राइट फेस्टिवल कहां से है ये आज़का जबाब हम आप लोग से चाहेंगे comment section में ठीक है next question है कि कुछी पुरी निर्थ से लिए कि किस गुरु को वर्स उनिस्टन ठानमे में पदम भूसन मिला था ठीक है तो इसका right answer आपका गुरु बिमपत्ती चिन्ना सत्तम इसका right answer हो ठीक है इसके अलावा next question है उससे पले दूस्तों आपको बता दें कि केलू चन महापात्र है इनका श्रमंद आपका और इसी से है और आपका जो गुरुप विपिन सिंग है इनका श्रमंद आपका मनी पूरी नट से है ठीक है आप उदय संकर कहां से है इसका comment section में आप इसके अलाव आप बात करें बोगोलिक चेत्रफल चेत्रफल की देसे से भारत का विपिस में कौन सा स्थान है तो विपिस में आपका सात्मा स्थान है पहले नंबर पर कौन सा देस है तो रूस है पहले नंबर पर ठीक है भारत का स्थान सात्मा है जो कि पूरे विपिस का 2 प्रागेति हासिक काल को समानेता डैस के नाम से जाने जाता है तो इसे हम लोग जानते हैं नौ पसान काल के नाम से यानि कि निव स्टोन एस के नाम से हम लोग जानते हैं तो इसका राइटेंसर आपका नौ पसानी काल इसका राइटेंसर आपका हो जाएगा ठीके जो प्रकार आपको बता दें निम्न पुरा पसान, मद पुरा पसान, उच्छ पुरा पसान ठीक है इस प्रकार करके और इसको विवाजित करते हैं इसके अलावा बात करेंगे तो इनका जनम आपका 23 जनवरी 1938 को हुआ था कहां हुआ था तो आपका जम्मू कस्मिर में हुआ था ठीके इसके अलावा बात करेंगे तो आपका याद दखिएगा उस्ताद सुल्तान खां की बात करेंगे तो इनका समंद आपका सरंगी से है हरी परचादस्वस्या इनका समंद्द आपका बाष्षृ से है, जाकिर हुष्यन का समंद्द आपका तबला से है, जाकिर हुष्यन की फिर्षयन में आपके एक्जाम में 100% पूछा जाएगा इसको याद दखिएगा आप लोग, ठीके, next portion है की वर्स 1922 में जो आपका स्वराज पार्टी जो गठित हुआ था इसे तो इसका जो घठन है आपका 22 में नहीं 1923 में हुआ था तो इसको भी सुधार कीज़ेगा 1923 में आपका सुराज पार्टी का गठन हुआ था उसमें जो इसके अध्यक्ष बने थे वो बने थे आपके चितरंजन दास ठीके कोर मना था चितर इसके सचीव थे और चितरंदास इसके अध्यक्ष से इन दोनों नहीं मिलकर सुराज पार्टी का गठन है जो कि आपका किया था नेक्स्ट पोसन है कि पटदकल में जयन मंदिर करने मान के स्वंस के द्वारा कराया गया है तो जो पटदकल है उसमें जयन मंदिर है उसका ज इसके लावर नेक्स कोर्शन है हुआ है कि निम्रिकित में से कौन महराष्ट का ठैंक्स गिविन यानि कि धन्याद धन्यवाद ग्यापन उस सब है जो बैलों को सम्मानित किया जाता है क्योंकि उन्हें खेती के लिए आत्तावसक मना जाता है तो इसका राइट इंस आपका आप्सिन नमर चार यानि कि पोला महराष्ट सब महराष्टर और 36 गर्में किसानों के दुबारा मनाया जाने वाला एक धन्यवाद उस सब है जो बैल और बैलों के महत्व को स्विकार करने के लिए मना जाता है जो किर्सी और खेती की गतिविदियों का एक महत्वून इस्स महराष्ट मा paragraph मना जाता है मकरसंगलनाती तो उत्तर भारत में मना जाता है इस वाद प्याद दखियागा नेक्स कोर्चन है कि मौस और मारकेसिया निम्लिकित में से किस के अंतरगत आते हैं तो जो मौस और मारकेसिया है ये दुस्त आपका बड़ायो फाइटा के अंतरगत आता है तो इसका राइटेंस आपका बड़ायो फाइटा हो जागा बड़ायो फाइटा में जो भी आपके जीवर या रहेंगे वो आपके छोटे सलिये पहुदे होंगे वो तना पत्ती जैसे संद्रचनाए और जर्ज जैसी संद्रचन को इस साथ सरीर के डिजाइन में विंता दिखाते हैं और मार्ट्रमरकेस या दोनों एक ही प्रकार के बहुदे होते हैं जो वड़ाई फैटा वर्क से समद्रचनाए तो जागोई भारत ये साथ निर्थ के निर्थ की एक महत्पून सैली है तो जागोई की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका मनीपूरी निर्थ का ही एक सैली है तो इसका राइट एंसर हो जाएगा सतरिया आपका असम का है, उरिशी, उरिशा का है, कतक, उत्तर भारत का है, उत्तर प्रदेश का है, मद भारत का है, इन सभी जगों से कतक का समंध है, अगला है जिवास्म इंधन के चलने से, जलने से होने वाले प्रदूसन को कम करने के तरीकों की पहचान करना है, तो इसका अगर हम लोग दहन परकिरिया की दक्षता को बढ़ाएं उससे वस्तों में जिवास्प इंदने उसको जलानिस से होने वाले प्रदूसर को कम करने में मदल है जोगी मिल सकता है नेक्स कोशन है कि नेमन में से क्या सात्मी पंच वर्षी उदना के मुख उदेशों में से एक था तो सात्मी पंच वर्षी उदना का जो मुख उदेश था उनमें से एक उदेश था खादानों के उतपादन में विर्धी ठीके तो इसका राइटेंस से आपका हो जागा सात्म प्रत्पादर में विर्धी भी करना था इसका जो लक्ष है आपका 5% रखा गया था लेकिन जो हासिल हुआ था आपका 6.01% हुआ था ठीक है नेक्स कोशन है वो है कि किसने सेप्तमबर 22 में कोची में भारत के पहले स्वदेशी एरकराफ्ट केरियर आइनेस विकरांड को परम वस्तमंत्राले के अंतरगत आता है या आती है तो इसमें से इसका राइट इंस आपका समर्थ योजना था जो ऑप्शन नमर 3 समर्थ योजना दिया गया है वो दोस्ता आपका वस्तमंत्राले के अंतरगत थी आपका आता है ठीक है नेक्स कोशन है कि निमलिकित में से किस मो तो असोक कौन था तो असोक के बारे में बता दे य Peet continuously को का स्थापना किसने किया था तो छंद गुप्त नहें किया था ईसके अलमा फिंदुसार था जिसकी अमित्रिफः घरट के नाम से जानते हैं असोक को हम लोग देवना पिया के नाम से जानते हैं, इस बात को याद दखेगा, जो असोक है, वो आपका 232 इसापूर में इनका मिर्ती हुआ था, 268 बिसी में इनका जनम हुआ था, ठीक है, 304 इसवी में इनका जनम हुआ था, 232 में मिर्ती हुआ था, अगला है कि भारत के राष्टपती का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है, तो भारत का जो राष्टपती है, उसका जो चुनाव है, संसत के दोनों सदन के, निरवाचिस सदस और राज विधान सभाव के द्वारा किया जाता है, ठीक है, इसको भी याद देखेगा, निरवाचिस सदस यहां लिखा वायना कि मनुनीत संसत का दो सदन जैसा कि आपका मालूम होगा एक आपका लोकसवा है एक आपका राजसवा है ठेके तो लोकसवा राजसवा से जो भी निर्वाची सदस होंगे वो आपके राजपति के चुनाव में भाग लेंगे यार देखेगा मनुनीत भाग नही कुण नहीं लेते हुए। ने किस निर्थ सेली में संगितनाटक पुषकार है जो की जीता है तो तपन कुमार की बात करेंगे तो तपन कुमार पतनायक जो है वो आपका च्छो नर्थ सेली में आपका जो है आपका संगितनाटक अकेडमी अबोर जीता है तो इसका राइट एंसर आपका च्छो हो जाए तो भारत का जो संस्कृति मंताले है इन संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा मनता पर आठ सास्ते निर्थ को तो आठ सास्ते निर्थ को तो आठ सास्ते निर्थ का दर्जा प्रदान दे दिया है तो अगर आपसे भारत के संस्कृति मंताले के द्वारा पूछा जाएगा तो आठी होगा चो की बात करते हैं तो चो आपका पूरवी भारत के तिन रज्जों में अलग-अलग नामों से मना जाता है वो तिन रज्ज है आपका एक है तो एक तो आपका झारखन है एक आपका है औरिशा है एक आपका है पच्छिम मंगाल ठीक है इन तिन रज्जों में चो घंपरोगा जो के अलग अलग नामों से बना जाता है इसके अस्थानी नाम है दिए पुरिया दौ में पूरिया द्छौ में यहा का अस्थानी अगला है कि महत्मा गांधर कर नाम के दभता यहीवित विदर के दिंद सब्धायक है आपका यही सराय केला चितर से बने हैं तो इसको भी याद दखेगा अगला है कि महातमा गांधी के नई श्रिंखला के 2000 रुपे के बैंक नोट के फ्रिष्ट भाग पर किसका चितर है 2000 रुपे का जो नोट है उसमें मंगल यान का चितर है तो इसको भी याद दखेगा किसका चितर है तो आपका लाल किला का है मंगल यान का है लाल किला की बात करेंगे तो लाल किला 500 रुपे का जो नई नोट है उस पर है इस कलावा सुर्व मंदिर के बात करते हैं तो सुर्व मंदिर जो कुनार्क में इस्ति थी उसमें आपका 10 रुपे के नोट पर है रानी की उबाग करेंगे तो जो 100 रुपे का नोट है उसके पीछे देखेगा तो रानी के बाओ का ही चितर है अगला है कि भारतिय सिम्धान के मूल लेख में अनुछेद थे तो मूल लेख में आपका 395 में अनुछेद था तो इसका राइटेंस आपका 395 में ही हो जाएगा मूल लुप से आपका 395 में अनुछेद था इसके लगा 22 भाग था और आपका 8 अनुसूची था लेकिन वर्तमाने भाद करेंगे तो ये 22 भाग बरकर 25 हो गया है 890 बरकर आपका 42 हो गया है लेकिन समिधान का जो आपका नुछेद हो आपका संक्या 345 में है लेकिन इससे बरियेगा तो आपका 470 नुछेद तक चला जाता है लेकिन आपका संक्या है आपका समिधार में 395 में ही है 396 में नहीं हुआ है अगला है कि अपात काल के दोरान किन मौलिक दिकारों को निलंबित नहीं क्या जा सकता है तो अपात काल के बात करेंगे तो इसके दोरान जो आपका अनुछेद 20 है और उनुछेद एकई से उसको निलंबित नहीं किया जा सकता है तो 20 की बात करेंगे तो 20 क्या है तो 20 की अपरादों के लिए सजा के समन्द में सनक्चर समन्दी थे उनुछेद 21 की बात करेंगे तो जीवन और व्यक्तिकर सुनतंता का सनक्चर समन्दी थे इन दो अनुछेदों को आपका अपातकाल के दुरान आपका सस्पेंड यानिकी लिनम्बन नहीं किया जा सकता है बाकि जो भी अनुछेद जो भी मोली का दिकार होगा अगर अपातकाल लगता है भारत में तो उसका लिनम्बन किया जा सकता है अगला है कि 1998 में डोवर में केलिस तथा इंगलिस चैनल को पाड़ करने वाले भारतिये कौन थे जो 1966 में एक कलेंडर वर्ष में पाच महाधिपो के महसागरों के महसागरों में तिराकिक करने वाला एक मात्र वेक्ति भी थे तो इसका राइट एंसर आपका मिर्स तेनी इसका राइट एंसर हो जाएगा मिर्स अन्यों डोवर से क्यालिस तक इनलिस चैनल को फटा करने वाली ये पहले भारतिये बने हैं साथ में ये पहली ACI भी थें ठीके ACI भी थें इस वात को याद दखिएगा अगला है कि कौन सी अच्छांस रेखा भारत के मद से होकर गुजरती है जो देश की जलिवाई को परभावित करती है तो भारत के मद से जो रेखा होकर गुजरती है उससे हम लोग करक रेखा के नाम से जानते है जो करकर रेखा है वो भारत के आठ राजों से होकर गुजरता है वो आठ राज राज में एक राज आपका गुजरात है दूसरा आपका राज स्थान है तिसरा आपका मद परदेश है चौथा आपका च्छतिस गर है इसके लाबा पच्मा आपका जहारखन है फिर आपका पच अगला है कि एसे राजश्र का परकोई दावा नहीं होता है वह क्या कलाता है तो वह आपका कलाता है गैर परतिदेग ठीके क्या कलाता है तो गयर परतिदई कलाता है जिस पर राशरकार का कोई भी धाबा नहीं होता है अगला है कि भारत में अरेवी का कॉफी कौन से राज में उगाई जाती है तो भारत की बात करेंगे तो भारत में जो अरेवी का कॉफी है वो दोस्तों आपका कनाटक में उगाई जाता है तो इसका राइट इंसर आपका कनाटक ही हो जाएगा साथ में जो कनाटक है भारत का सबसे बड़ा कॉफी उतपादक का राज भी है पहले के प्रस्व में लोग कपांस के बारे में देखे थे कि कपांस का अगरीम उतपादक का राज कोन है तो गुजात था उसी परकार कॉफी उतपादक में देखेंगे तो आपका कनाटक है जो कि सबसे ज़्यादा हिस्तेदारी है जो कि उगाता है भारत में कुल 21% हुटपादन है आपका कॉफी का वो आपका केरल करता है लेकिन उससे ज़्यादा भी आपका कनाटक है जो कि करता है तो इसका रहे टेंस आपका कनाटक हो जाएगा कनाटक और के भारत में कुल 90% हिस्सा है जो कि आपका उगाता है ठीक तो इसको याद देखिएगा के रेल सेकेंडर सान पर रहे तो मिलाडू आपका तीसरा सान पर है अगला है कि भारत में पहली संपुन जन्करना कब की गई थी तो भारत की बात करेंगे भारत में जो पहले संपुन जन् इसको भी या दखे गए जो जनगर्णा है परतेक 10 साल पर कराय जाता है तो 1861 से बात करेंगे तो 1861 से अगर 211 तक देखें जो कि अंतिम जनगर्णा था जो 111 के बाद कोई भी जनगर्णा नहीं हुआ है तो आपका पंदरमी जनगर्णा था अजादी के बाद आपका ये इसको भी या दखेगा नेक्स्ट है कि स्कील इंडिया अवियान की अविशासन परशद की अजयक्सता कौन करते हैं तो स्कील इंडिया का जो अविशासन जो परशद है उसकी अजयक्सता की बात करेंगे तो उसकी अजयक्सता आपका परधान मंतरी जी के द्वारा किया ज तो इसका राइट इंस आपका क्या होगा परधान मंतरी होगा इसको भी आप याद दिखेगा तेके इसके लावब जो स्किल इंडिया जो मिशन है आपका 2015 में 15 जुलाई की दिन शुरू किया गया था नई दिली से अगला है कि सदनम पीबी बाल कृष्णन को किस निर्थ सेल के लिए संगीत नाटक एकेडमी पुर्षकार दिया गया है तो सदनम जो पीबी बाल कृष्णन है उनको कथक कली निर्थ सेली के लिए संगीत नाटक एकेडमी एवर्ड है जो की दिया गया है तो इसको आप लोग याद दखिएगा कथक कली नेक्स कोर्षन है वह है कि मानव सरीर में भोजन का भोजन एक सतत नली से गुजरता है जो डैस से प्रानम ओकर गुद्दा तक जाता है तो इसका राइट इंसर आपका ओप्शन नमबर एक मुक गुई का इसका राइट इंसर हो जाएगा नेक्स कोर्षन है कि तमिलाडू टट पर अधिकतर जो वर्षा है वह डैस और डैस के दोरान होता है तो तमिलाडू टट के बात करेंगे तो उस पर जो अधिकतर वर्षा है वह दूसर आपका अक्टूबर और नमबर के दोरान होता है तो इसका राइट इंसर आपका मारत में सरबादिक महिला सक्षर्दादर आपका केरल का है साथ में पूरुस का भी सरबादिक सक्षर्दादर केरल का है और और अगर राज्यों में पुछेगा तो किरल का है इसको याद दखिएगा अगरा है कि महाँ से वरातरी हिंदू देवता भगवान सिव के समान में यंदूमाद डैस में मनाया जाता है तो जो महाँ सिवरातरी है वो दोस्तों आपका फागुन तेक है ओप्सिन नमर 3 फागुन महा के दिन मना जाता है जो कि आपका हिंदू मा का महिना है तो इसका राइट एंसर आपका हिंदू मा इसका राइट एंसर हो जाएगा फागुन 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 की बात करते हैं तो फागुन दुस्तों आपका आता का वे ठीक है तो फागुन आपका फरवारी मार्च की बीस्त में आपका फागुन का महीना है जो की आता है अगला है कि बेड़ मिंटर में परतेक गेम में परतेक खेल या गेम में प्रेंट्स कितना अंख होगा तो आपका 61 अंख होगा ठीके तो इसका राइट एंसर क्या होगा 1 काई mover होगा एक मैच में 21 अंग का कुल तीन गेम है जो कि बेंड मिंटर में खेला जाता है इस बात को याद दखिएगा ठीके बाकी बेंड मिंटर कोट की लंबाई आपका कितना होता है 13.4 मीटर होता है वाई पर आपका एकल कोट के लिए अगर डवल कोट होगा तो 13.4 मीटर आपका क्या हो लंबाई होता है लेकिन चुराई की बात करेंगे तो डवल कोट के लिए 6.1 मीटर होता है और सिंगल कोट के लिए आपका 5.18 मीटर होता है ठीके तो यह आपका पचास कोशन आज रहा है बाकी कल से हम लोग और भी कोशन को बढ़ाएंगे वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देज़ेगा चैनल पिणेयां को चैनल को सब्सक्राइब कर देज़ेगा मिलते हम लोग नेक्स्ट टूडियो में जबतक के लिए जहिन जय भरत वंदे मात्रम वीडियो देखने के लिए धन्यवाद